गुड इवनिंग एंड वेलकम टू दा पिजन गैंगिस्टर्स सो तो कैसे आप सभी लोग तो जैसा कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि हमारे कभूतर इस वक्त बड़े ही भूके हैं और यह आज नाराज भी है कुछ मेर से क्योंकि आज सुबह से किसी में खाना नी दिय है तो बहुत ही परिशान है तो मैं पहले इन्हें खाना दूंगा तो दोस्तों मौल बहुत ही करम हो चुका इस वक्त देश में गर्मी बहुत जोरो सोरो से है और मौल दिखा देता हो आपको तक्षी धूपका देख सकते हैं आप चारों तरफ बिल्कुल गरम महौल है और इस गरम महौल में हम पहर के तीन मजे कभूतर बाजी कर रहे हैं इस चक्ते तो यह भी एक फोनर का काम है और एक कभूतर हमने जो अपनी चक्तों उता रहा है यह भी वह भी मैं रिखा देता हूं आपको यह नह होंगा पहले तो मैं और बहुत अक्सी बात है क्योंकि ऐसे मौसम में जिस गरम महौल हो और आप कभूतर पकड़ रहे हो तो उस टाइम की फीलिंग अलग होती है तो दोस्तों कल की वीडियो में जैसा कि मैंने आपको अपने घर के पट्ठे दिखाएते जो कि ग्रोप पे हैं जंगली के नीचे लिख ले हुए थे तो इस तरह से आप भी करें ग्रोथ अच्छी थी इनकी एंड गाइस साथ में हमारे इन बच्चों की रोथ भी देख लेते हैं कंपेरेजन करते हैं पाग्चुवा जंगली के बीच में अगर तो आप देख सकते हैं तो बच्चों की ग्रोथ सब हैं लिकाज जंगली कोउंटर एक अलाइक केंपरेटर में रहने की आदका दाल पी रहता है और वह हर मौसम के इसाब सबना आपको ढाल लेके हैं देख सुन से वाफ बच्चों की दोस्तों में आपको उनकी ग्रोथ भी दिखाना जाता हू जो कि है तो हमारी घर की पैदावार पढ़ा है तो उन्हें भी देखते हैं दोस्तों बहुत गहराई में जाना पड़ेगा मुझे सर्वाइव करते हुए देख सकते हुए अभी इनकी मदर हैं नहीं आपे मदर फादर और इनकी ग्रोथ देखा हूँ बटा नाइस बेजी और शंक्ते भाद देख सकते हैं वात ग्रोथ वश्याशना लेए देख सकते हैं ए एक बार पहुत दरता है मेरे से बहुत जाला यह देगे दोस्तों और एक चीज़ देखे आप इनकी गोस्तलों की पनावट रगी रहती है कास पूस से बनाते है ताकि बच्चे बिमार नहों और एक देखे आप एक भी ना दाना है ना कुछ है और यही मैं अगर अपने पिजन हाउस के बच्चों का दिखाऊंग तो में इतना ही मिलते परी नेक्स्ट वीडियो में कि मुझे वह कभू सब्सक्राइब तयार है तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में टैंटी दोस्तों लगी दोस्तों